हेलो स्टुडेंट्स आज हम डिसकस करते हैं एक शानदार सा टॉपिक और बहुत इपोर्टेंट टॉपिक है ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग वैसे तो ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग हर एग्रिकल्चर का स्टुडेंट पढ़ता है और अगर उसने 11 से ही एग्रिकल्चर ट्रेनिंग और जो प्रूनिंग टॉपिक है वो क्लियर नहीं होता है और बहुत सारे स्टुडेंट ने बोला भी था कि ट्रेनिंग प्रूनिंग टॉपिक है वो करवा दीजिए तो आज मैं आप लोगों को ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग टॉपिक ही डिसकस करवाने वाल आप चाही English medium के student है, चाही Hindi medium के student है, किसी को किसी तरह की कोई problem नहीं आएगी, अपने इस topic को बिल्कुल bilingual लेके चलेंगे, बड़ा smooth सा लेके चलेंगे, थोड़ा सा lengthy रहेगा क्योंकि थोड़ा हम इसको easy लेके चलेंगे, आपको ऐसा लगता होगा कि training और pruning बहुत आसान topic है, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसे बहुत सारे training method होते हैं, जो हमारे सुने वह भी नहीं होते हैं, और generally exam में पूछे भी वह जाते हैं, तो आज की अपने इस lecture के अंदर देखो, student क्या-क्या discuss करने वाले हैं, सबसे पहले तो हम general introduction की बात करेंगे, सबसे पहले तो अपने को पता होना कि कौन सी bird और कौन सी branches को क्या बोला जाता है, ठीक है, तो मैं कहूं कि basic terminology है, उसके बारे में discuss करेंगे, उसके बाद में training and orchard tree की बात करेंगे, यानि जो बाग है, उसके अंदर हम training की बात करेंगे, उससे पहले हम कुछ possible questions है, उनका discuss करेंगे, भी किस तरह हैं कि जो questions है, व होदे होते हैं, परणपाती, पेड़ जैसे मैं बात करूँ, apple, pear, peach, palm, उनके अंदर कुछ special practice, और ये मान के चलिए, जो अच्छे level के exam है, जैसे मैं बात करूँ, jrf है, srf है, ars है, net है, इस तरह के exam में तो जायर सी बात है, special type of training है, वो ही पूछा जाता है, और उसके बा पढ़ते हैं, या फिर मैं बात करूँ कि उसके अलावा आप topiary पढ़ते हैं, उनको लेके भी बहुत सारे confusion होते हैं, चीक है, कई बार हम इदो दर से गलत भी पढ़ लेते हैं, तो इस वज़े से क्या होता है, generally student हम उसको अच्छे से समझ नहीं पाते हैं, जो actual means है, वो नह करने वाले हैं, और silvy culture tree के अंदर जैसे cop icing है, polarding है, और looping है, इस तरह की जो pruning है, उसके बारे में भी हम discuss करेंगे, जो generally आप बहुत कम पढ़ते हैं, और कुछ ornamental plant के अंदर भी हम pruning का discuss करने वाले हैं, तो कुल मिला के हम पूरे training और pruning को बड़े तसल्ली से, बड़े अ information है, वो मैं आपको दे देता हूँ, देखिए student अभी जैसे 11 अप्रेल की हम बात करें, 11 अप्रेल को ने बैच स्टार्ट होने जा रहे हैं, IBPS, AFO के बैच स्टार्ट होने जा रहे हैं, WTO के बैच स्टार्ट होने जा रहे हैं, UPTGT, UPPGT, और उसके लाए agriculture for all competitive exam, मतलों किसी competitive exam के लिए आप preparation करते हैं, तो उसके लिए भी नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं, बैच है, वो हिंदी medium student के लिए भी है, और English medium student के लिए भी है, और bilingual भी है, हना, तो हर तरह का बैच है, वो अबलेबल है, अगर आप कुछ ज़्यादा information चाहते हैं, तो नीचे दिएगे number है, उन पे contact कर सकते हैं, और specially जो मैं number है, वो उपर mention कर देता हूँ, आप उन पे contact करके पूरी जानकारी है, वो ले सकते हैं, ठीक है, इसके लावा student हम बात करें, ये 3-1 है, ठीक है, इसके लावा देखो हम बात करें student, जो हमारी courses है, उनमें आप लोगों को क्या मिलता है, live classes, उसके लावा, जो live है, वो recorded form में मिलती है, पूरे का पूरा study material, यानि notes form में मिलते हैं आपको, और test series है, वो भी आपको मिलती है, और जो हमारा online platform है, वो online agriculture के नाम से website भी है, और उसके लावा, आप Google Play Store से हमारा application भी download कर सकते हैं, उसके last student, जैसे आप में से कुछ जयारफ है सारफ के student है, जो generally इस video को देख रहे होंगे, तो यहाँ online agriculture application पर आपको, जैरफ के सभी पुराने paper sold form में भी मिल जाएंगे, ठीक है, तो और ज्यादा जो information है, वो आप यहाँ से collect कर सकते हैं, otherwise अपना ये lecture boring आपको लग सकता है, क्योंकि ये advertisement की बात है, जो हम बहुत कम सुन हम थोड़ा सा design कर रहे थे, तब दिमाख में आया, तो देखे, student क्या लिखा हुआ है, plants and humans are wild without disciplines, देखो, इनसान और paid, अगर ये अनसासन में नहीं रहेंगे, discipline में नहीं रहेंगे, तो फिर ये wild ही कहलाएंगे, जंगली ही कहलाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पे हम humans की तो बा इनसानों को अनसासित करने के लिए हमारा family है, हमारी society है, हमारी religious है, और उसके लाज जो हमारा सविदान है, वो भी हमें क्या है, अनसासित करने का काम करता है, उस पे हम discuss नहीं करने वाले हैं, हम discuss करने वाले हैं, यहाँ पे plants, और plant को अनसासित करने के लिए generally, discipline में लाने के ये क्या किया जाता है training and pruning किया जाता है इस example को मैं आपको आगे प्रूब भी करने वाला हूँ आपको समझ में आ जायेगा कि ये एक discipline manner है और कुछ नहीं है training एक वो physical training and pruning दोनों ही वो physical process है जिसके अंदर हम क्या करते है plant को discipline form के अंदर लेके आते हैं यानि उसे wild होने से बचाते हैं वो ही training and pruning है यह definition नहीं है इस पूरे chapter को पढ़ने के बाद अगर मैं आप से concluded एक line पूछना चाहूँगा तो आप यह reply देंगे कि यह plants के अंदर एक discipline पेदा करने का physical method है और कुछ नहीं है तो generally training and pruning अपने start करते हैं student उससे पहले कुछ जो terms है वो हमें पता होना ची हम उन पे discuss करने वाले हैं देखें student यहाँ पे हमने यह जो plant लिये यहाँ पर कई सारी terms है वो हमें सीखनी है यह पूरे का पूरा plant का एक धान चाहे इधर ले लो चाहे उधर ले लो आपना इन में से कौन से part को क्या कहते हैं बहुत सारे student है उनको ये भी नहीं पता होता कि trunk किसे कहा जाता है head किसे कहा जाता है scaffold branches किसे कहा जाता है crouch किसे कहा जाता है leader किसे कहा जाता है spur किसे किसे कहा जाता है water suit किसे कहा जाता है और सकर्स किसे कहा जाता है और उसके लाव water suckers भी कोई चीज होती है water suckers भी किसे कहा जाता है तो student अपने one by one यहाँ पर discuss करने वाले हैं पहले यह terms आपके अगर clear है अगर यह terms आपके clear है तो आपको training pruning समझ में आएगा otherwise आप रट सकते हैं समझ तो नहीं सकते हैं तो चलते हैं student सबसे पहले definition पर सबसे पहला है trunk trunk क्या होता है the main stem of the plant देखिए student यह जो stem है इसको हम क्या बोलेंगे trunk जो main stem है plant का उसको हम क्या बोलेंगे trunk बोलेंगे ठीक है आप समझ रहें इस बात को बहुत simple सी बात है जो main stem है उसको क्या बोला जाता है trunk बोला जाता है तो पहली definition तो बिल्कुल clear हो जानी चीए आपके main stem जो होता है किसी bit tree का उसको हम क्या बोलेंगे trunk बोलेंगे दूसरा होता है student head head अच्छे से ध्यान रखना है क्योंकि head से समझ दित हम यहाँ पर दो-तिन बाते और भी करने वाले है head क्या होता है वो point जहाँ पर पहली branch आती है यह जो trunk है इसकी वो height जहाँ पर पहली scaffold branch या पहली branch आती है जो stem से direct branch निकलते है उसको हम scaffold branch बोलते है या फिर primary branch भी बोल सकते है तो scaffold branch क्या है scaffold branch होती है कि जो stem से निकलती है या trunk से जो branches निकलती है उसको हम क्या बोलते हैं स्कैफोल्ड बोलते हैं और जो पहली स्कैफोल्ड ब्रांच निकलती है या पहली जो प्राइमरी ब्रांच निकलती है उसकी जो हाइट होती है उसको हम क्या बोलते हैं हैड यानि ये पहली ब्रांच निकल रही है तो ये इस्ट्री का क्या कहलाएगा head कहलाएगा तो scaffold branch और head मेरे इसाब से दोनों आपके clear हो जाने चीए अगर आप scaffold branch की definition देखना चाहते हैं तो the main branches arise from the head or known as the scaffold branch तो जो head है वहाँ से branch निकल रही है उसके आगे भी जो branches निकल रही है स्टेम से उन सब को हम क्या बोलते हैं scaffold branches और पहली scaffold branch निकलेगी उसको हम क्या बोल देंगे student head बोल देंगे और ये head की height के अनुसार हम tree को तीन पार्ट में divide कर सकते हैं low head, medium head और high head low head का मतलब क्या होता है head की height अगर हमने कम दिये कहने का मतलब primary branch निकलने की height है वो हमने कम दिये तो वो low है और अगर ठीक ठाक दिये तो medium है अगर ज़्यादा दे दी तो कौन सी है high head है अब इनका significance क्या है इनका महतो क्या है वो देखे student अगर मैं low head की बात करूँ अगर आप head की height 0.7 to 0.9 meter रखते हैं तब हम उसको क्या बोलेंगे low head tree बोलेंगे यानि तेज हवाएं देखने को मिलती है वहाँ पे low headed रखा जाता है यानि dwarf tree है उसको prefer किया जाता है ताकि वो breakage के लिए resistant दिखा सके यानि तूटने का अवरोध है वो कर सके तो low headed कहाँ पे यूज़ करेंगे student windy area के अंदर यूज़ करेंगे next अपने बात करें medium head medium head उसको बोलेंगे जिसमें primary branch को या first scaffold branch को आप 0.9 से 1.2 meter height पे यानि 0.92 1.2 meter height पे allow करोगे उसे medium head planterी बोलेंगे ये कहाँ पर prefer किया जाता है ये वहाँ पर जहाँ पर हमारा एक combinational purpose होता है या जहाँ पर हमारा dual purpose होता है यानि जहाँ पर हमारे दोहरे उदे से ही पूरे हो जाए एक तो क्या है जहाँ पर wind velocity थोड़ी ज़्यादा होती है और जहाँ पर हमें क्या है थोड़ा easy management लेना है वहाँ पर medium headed जो tree है वो अपने use करेंगे और charge के अंदर next है high headed जिसमें हम क्या करेंगे जो first primary branch है या head है उसकी height ज़्यादा लेंगे कितनी लेंगे almost ये मान के चलिए कि 1.2 meter से ज़्यादा height लेंगे कितनी height 1.2 meter से ज़्यादा height लेंगे उसको हम high head के अंदर रखेंगे generally high head जो है student ये उन area में लिया जाता है जहाँ पर wind velocity जो है वो क्या है काम में लेते हैं high head चो टरी है वो काम में लिया जाता है तो मैं उमीद करूँगा कि trunk head और scaffold branch आपको समझ में आ गई है अगर नहीं आई है तो फिर आगे समझना मुस्किल हो जाएगा number of scaffold branch कितनी रखेंगे वैसे अगर हम सारे trees की बात कर लें उसमें orchard वाले आ जाएंगे बाग वाले यानि fruit crops की बात कर रहा हूँ और ना mental आ जाएं तो almost ये मान के चलिए range होती है 2 to 15 2 से 15 scaffold branch रखते हैं लेकिन अगर मैं in the case of fruit tree यानि जो फलों वाले पेड़ हैं उनके case में बात करूँ तो ये branch जादा हो जाएगी वहाँ पे हम रखते हैं 5 to 8 या फिर 5 to 8 नमबर की बजाए आप battery रखिए कि 4 to 8 नमबर याद रखिए कितने नमबर याद रखिए 4 to 8 तो हम scaffold branch कितनी रखते हैं student 4 से 8 बहुत important चीज है पुछी जाती है कि एक fruit tree के अंदर आप कितने scaffold branch रखते हैं तो 4 to 8 scaffold branch रखते हैं ठीक है next जलते हैं distribution of scaffold branch देखिए student generally क्या होता है most of common training method में जाओगे तो ज़्यादातर क्या है कि जो scaffold branches है उनके बीच का जो gap है वो शुरू में तो रखा जाता है 15 to 20 cm जब इनकी length increase हो जाती है तो ये मान के चलिए कि दो scaffold के बीच में कितना space होना चीए 45 to 60 cm होना चीए कितना 45 to 60 cm का बीच के अंदर क्या है gap होना चीए एक side की 2 scaffold जो branch है एक side की 2 scaffold branch है उनके बीच में कितना होना चीए 45 to 60 cm का gap एक side की हना वेसे अलग-अलग side की अगर हम बात करें तो ये कितना हो सकता है जो gap है वो 15 to 30 cm हो सकता है क्योंगि हम इसी तरह से parallel में देते हैं एक इधर branch लाऊ है तो फिर इस तरफ लाऊ करेंगे अपने जाहर सी बात है तो हम कितना gap देके रखते हैं दो एक तरफ की branches में scaffold branches में 45 to 60 cm का gap देके रखते हैं और जो नस्दीक की दो branches है उनमें 15 to 30 cm का gap है वो 2 scaffold branches के अंदर देके रखेंगे यानि अब देखिए student generally अगर मैं बात करूँ यहाँ पे गोर करिएगा यह लगबग एक direction की जो scaffold branches है और इनके बीच आप कितना gap रखेंगे 45 to 60 cm का रखेंगे लेकिन अलग-अलग direction की जो है उनके अंदर आ 15 to 30 cm तक का gap है वो maintain कर सकते हैं तो number of scaffold branches भी आपको clear हो गया होगा और जो scaffold branches है उनका distribution भी आपकी clear हो गया होगा next अपने चलते हैं student crotch देखो crotch पहले तो देखो scaffold का मतलो होता है मचान हिंदी में अब आप नाम याद रखना चाओ तो मचान साखाएं अब क्या मचान साखाएं याद रखो कि scaffold branch रख लिए जी ज़्यादा बढ़िया रहेगा next है crotch देखिए student crotch क्या होता है बहुत important चीज़ और यहां से बहुत बार क्योशन पूछा जाता है crotch क्या होता है अब देखिए student ये main stem है अपना और ये है scaffold branch और इनके बीच जो बनने वाला angle होता है उसको हम बोलते है crotch क्या बोलते है student crotch बोलते है और सबसे बहतरीन crotch angle कितना होता है 45 to 60 degree होता है आप से पूछले कि बहतरीन crotch angle कितना होगा तो आप कितना बताएंगे 45 to 60 degree रखेंगे कितना crotch angle सबसे बहतरीन होता है 45 to 60 degree crotch angle सबसे बढ़िया होता है ये ही wind resistant होता है यानि हवा से तूटता नहीं है अगर एंगल इससे लार्ज हुआ ब्रोड हुआ तो dropping branches देखने को मिलेगी और अगर एंगल कम हुआ तो wind से तूटने के chances क्या रहेंगे ज्यादा तो सबसे बहतरीन crouch एंगल क्या होता है 45 to 60 अब बात आती क्रोच एंगल कहते किसी है न तो देखो main branch से primary branch के बीच में बनने वाला एंगल या मैं बोलू student जो trunk है उससे scaffold branch के बीच बनने वाला एंगल उसके बाद next मैं बात करूँ student जैसे ये primary branch है primary branch से जो अगली branch निकलेगी उसको बोलते है secondary branch और primary branch और secondary branch के बीच में य branch निकलते हैं उनके बीच में जो angle बनेगा वो भी crouch angle कहलाएगा यानि बड़ी branch से छोटी branch निकल रही है उसके बीच का जो angle है वो क्या कहलाता है crouch angle कहलाता है और सबसे बड़ी जो चीज है वो ये पूछी जाती है कि बहतरीन crouch angle कौन सा होगा तो आप बोलेंगे 45 to 60 मैं C लि definition और clear करते हैं अगला है leader अना leader क्या होता है student देखिए वैसे तो आप training पढ़ चुके होंगे थोड़ी बहुत तो नाम से ही पैचान के होंगे leader क्या होता है लेकिन फिर भी देखो the main stem growing from ground level up to the tip dominating all other branches is called as leader देखो leader समझ जाएं क्या होता है ये जो main stem है यहां से लेकर यहां त है प्रभावी है लीड यही कर रहा है तो इसको हम क्या बोलते है इसको हम बोल देंगे leader और यह हमने बहुत लंबे तक अलाओ कर दिया तब हम इसको बोल देते हैं center leader बोल देते हैं तो generally student क्या है जो मालो stem जो है वो कहां से लेकर crown से लेकर crown क्या होता है crown भी बात करेंगे crown स लेकर tip तक जो जा रहा है उसको हम क्या बोल देते हैं leader बोल देते हैं ठीक है और हमने एक लीडर को क्या है बहुत लंबे तक अलाओ किया है तो हम उसको क्या बोलते हैं center leader बोल देते हैं तो यह क्या कहलाएगा leader crown क्या होता है student generally जहां से soil से अपने को stem निकलता हुआ दिखा है फिर student आपने next चलते हैं आगे चाहे आप किसी भी competitive exam की त्यारी कर रहे हैं यह बहुत important चीज़े और specially होटी culture student के लिए तो यह रामबान lecture रहने वाला है next student water suit एक होते हैं water suckers और एक होते हैं water suit और एक होते हैं सीधे सकर्स एक होते हैं सीधे सकर्स सब की अपने बात करते ह water suit generally क्या होती है generally बहुत vigorous branches होती है water suit देखो water suit student उसे ही बोलेंगे जैसे माल लोग कि आपने यहां budding या grafting कर रखी है यह क्या है generally budding या grafting union है इससे उपर से कई बार stem से या primary branch से या secondary branch से vigorous branches निकलती है जिसमें और कोई आगे branch नहीं निकलती है vigorous branches होती है और unfruited branch होती है प्रूटिग नहीं होने वाला है यह unproductive कभी होती ही नहीं है vigorous होती है और unbranched होती है इसमें से और branches आगे नहीं निकलती है और इसमें कभी fruit भी नहीं आता है इस तरह कि जो branches होती है उसको हम water suit बोलेंगे इसको अपने student water suit बोलेंगे और water suit हमें कभी tree पर रखना ही नहीं होता है क्योंकि ने तो वो ब्रांचड है और ने ही वो क्या है फ्रूटड है यानि उसमें किसी तरह की फ्रूटिंग भी नहीं होने वाली है तो इसको हम हमेशा ही प्रूनिंग के दोरान रिमू कर देते हैं प्रूनिंग क्या होती है वो आगे डिसकस करने इसका मतलग क्या हुआ साइन से अगर कोई AC branche निकल रही है मुझनो फिर भी AC अगर कोई branche निकल जाती है तब आप उसको बोलेंगे water sucker तब आप उसको क्या बोलेंगे अपने बात करते हैं student एक होता है सकर सकर्स क्या होता है देखो सकर्स generally सकर्स root सकर्स भी हो सकते हैं और stem सकर्स भी हो सकते हैं अगर below ground level stem से निकलते हैं तब तो हम बोल देते हैं उनको stem सकर्स बोल देते हैं और below ground अगर root से निकलते हैं तब अपने उनको क्या बोल देते हैं root suckers बोलते हैं ये reproductive body होती है आप इनको reproduction, propagation यानि परवर्दन के अंदर काम में ले सकते हैं ये stem suckers भी हो सकते हैं और root suckers भी हो सकते हैं stem के भी part हो सकते हैं और root के भी part हो सकते हैं बट generally अगर orchard में आप माल लो suckers निकाल के sell out कर रहे हैं तो अभी साल में एक दो या तीन सकर्स ही लीजिए अगर आप ज़्यादा सकर्स लोगे तो उपर क्या होगा plant कमज़र क्योंकि food तो यहां distribute हो जाएगा मतलों इनका food है वो कुछ यहां चला जाएगा तो fruit की जो quality है वो inferior हो जाएगी यानि जो फल है उसकी गुणवत्ता क्या है कम हो जाएगी अगर आपके सकर्स sell out हो रहे हैं तो एक साल में दो से तीन सकर्सी लो और plant की initial stage में तो low amount क्योंकि उसको vegetative growth करने दो vegetative growth में उसको food चीए अच्छा खासा food चीए ताकि वो अपना well structure डवलप कर सके और जब अपनी vegetative growth proper हो जाए तब हमें सकर्स ले लेने चीए अगर हमारे सकर्स sell out हो रहे हैं तो लेकिन फिर भी 1 year में 2-3 सकर्सी आप क्या करेंगे लेंगे उससे ज़्यादा सकर्स होंगे उनको आपको remove कर देना है उसको आप generally de-sakring बोलते हैं उसको generally de-sakring और de-sakring हर एक उस plant के अंदर हर एक tree में की जाती है जिसमें सकर्स आते हैं हर एक plant में हर एक tree में की जाती है जिसके अंदर क्या है सकर्स आते हैं ठीक है तो ये कुछ ट्राम्स थी जो मैंने क्लियर की अब देखो कुछ और भी ट्राम्स है उन पे हम डिसकस करते हैं देखो ये बहुत ही मन लगा के बनाई हुई पीडियफ है अगर आपको ये पीडियफ चाहिए तो आप ओनलाइन एगरी कल्चर टेलिग्राम से ये पीडि आपको लगता क्या बात है आप ट्रेनिंग प्रूनिंग बहुत असान है ऐसा नहीं होता है बिना बोटनी जाने आप ट्रेनिंग प्रूनिंग के बारे में सोच ही नहीं सकती है बिना प्रूटिंग बिहेवियर जाने भी आप जनली क्या है ट्रेनिंग प्रूनिंग के बार प्रूटिंग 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 क्या है अपना जो ट्रंक है यानी स्टेम है उससे निकलने वाली जो फूर्टिंग ब्रांच है उसको हम क्या बोल देंगे आम बोल देंगे ठीक है अब आम में भी आगे अपने चलें तो एक होता है शूत और एक होता है कें देखो सूत क्या होता है student जो current season में इसी season में आई है उसको हम बोल देंगे suit जो current season की growth है उसको हम क्या बोलेंगे suit बोलेंगे है न ग्रैप्स के case में decidus tree जो है उनके case में जैसे apple pier वगएरा है इनके case की बात करें अपने जो current season की है यानि young जो branch है उसको हम क्या बोलेंगे suit बोलेंगे समझ रहे हैं और केन किसे बोलोगे जनरली क्या है जो लास्ट इयर की या पीछे पास्ट सीजन की ग्रोथ है और अब मैच्वर हो चुकी है पिछले साल की सूर्ट थी इस साल मैच्वर हो चुकी है तो आप उसको क्या बोल दोगे केन बोल दोगे ठीक है अब क्या होता है स्ट प्रूटिंग स्पर्स क्या होता है जब आप केन की प्रूनिंग कर देंगे केन है यानि जो मैचोर ब्रांस थी आपने जब उसकी प्रेनिंग कर दी तो पीछे क्या है छोटा जो पर बचेगा उसके अंदर मिनीमम आपको 3 बड तो देखने को मिलेगा हम 3 to 6 बड छोड़ते है वो डिपेंड करता है वेराइटी पे फ्रूट पे डिपेंड करता है तो हम क्या है जनली जो केन है जैसे माल लोग की कोई केन है यहां पे उस केन को हमने क्या किया यहां से कट कर दिया और इसके अंदर हमने जैसे मानो कि हम बात कर रहे हैं यह आम है अब इस आरम से निकली ये निकली सूट और सूट अगले साल जाके केन कहलाया हमने इसको प्रून कर दिया और हमने इसको प्रून किया तो हमने इसमें कितने बढ़ छोड़े हमने इसमें कम से कम तो तीन बढ़ छोड़े और उससे भी जादा हम बढ़ छोड़ सकते डिपेंड करता है वेराइटी प तो क्या कहलाएगी केन कहलाएगी केन को हमने पुरून कर दिया और पुरून करते टाइम हमने इसमें क्या है तीन, च्यार, पांट, छै बड़ छोड़ दी थ्री, टू, सिक्स बड़ी मेंली छोड़ते हैं अब यहां आएगी फ्रूटिंग तो जो फ्रूट यह जो हमने स्पर्स क्या होता है जैसे माल लो कि यह क्या था हमारा आम था और आम पे जो केन था हमने उसको क्या कर दिया कट कर दिया पुरून कर दिया जो केन है उसको हमने पुरून कर दिया पुरून करने के बाद स्टूडेंट हम बार बार बात कर रहे हैं कि क्या बसता है स्पर बस स्पर पे हमने सिर्फ कितनी बढ़ छोड़ी है एक ही बढ़ छोड़ी है वो इसलिए छोड़ी है कि अगले साल इसमें ब्रांच ही मर्च हो जाए अगले साल इसमें नई ब्रांच आ जाए इसमें नई जो सूट है वो आ जाए अगर हम सूट के लिए next year की growth के लिए अगर एक ह बढ़ छोड़ते हैं तब हम इसको बोलेंगे foundation spur या renewables पर अगर हम 3-6 बढ़ छोड़ देते हैं fruiting के object से तब हम बोलेंगे fruiting spurs और spurs है वो ये दोनों spurs ये एक तरह से ठीक है cane कौन सा होता है जो old mature branch होती है उस वो cane होता है और cane में आप pruning कर देंगे तो पीछे बचेगा spur और suit क्या होती है cane जब young होता है तब समझ लो उसको हम क्या बोलते है arm क्या होती है जो trunk से direct branch निकलती है वो arm होती है arm से निकलती है वो suit suit जब mature हो जाती है cane और cane को जब trend कर देते हो तो वो क्या बनता है और spur के अंदर fruit आता है तो fruting spurs है और अगले साल के लिए आप branch लेते हो तो उसको आप क्या बोलोगे foundation spurs है आप क्या बोलेंगे renewable spur बोलते हैं ठीक है clear है student यहां पे तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखने है तब ही आपको training pruning समझ में आए भाई सब अधरवाइज आप training pruning है वो किस तरह से समझेंगे तो कोई तरीका नहीं है कि आप training pruning है वो समझ जाओगे इन सब चीजों के बगेर वैसे मुझे उमीद है कि आपको bud के बारे में तो पहले से ग्यान होगा कोई भी branch या stem है उसके जो apical part पे यानि सिर्ष बाग पे जो bud आती है उसको apical या terminal bud बोलते है इसके पास सबसे ज़्यादा food होता है और इसमें oxygen hormone भी होता है इसके पास सबसे ज़्यादा food भी होता है और इसमें oxygen hormone भी होता है मतलो इसकी growth होती है वो बहुत fast होती है ठीक है यह apical bud या terminal bud होती है ठीक है अगर जो branches निकलती है उनके बीच में इस angle में crouch में अगर आपको कुछ बढ देखने को मिलती है तो आप उसको क्या बोल सकते है axillary या lateral bud बोल सकते हैं क्या बोल सकते है axillary या lateral bud बोल सकते हैं उमीद है यह तो पहले से आप लोगों को पता होगा नहीं है तो कम से कम याद कर लेना मैं तो यही सोच के चल रहा हूँ कि आपको zero आ रहा है और मैं आपको हर एक चीज clear करता हूँ देखो जो top पे आएगी यानि tip पे आएगी उसको आप apical या फिर क्या बोलेंगे लवासा में बताता हूँ और पीछे एक कोट थी तो उसको भी कहीं ने कहीं मैं आपको explain करते वे चलता हूँ ट्रेनिंग क्या है ट्रेनिंग समझ लोग की एक judicious physical process है जिसके अंदर क्या है आप जो tree है यानि जो plant है उसका size, shape और direction है वो control करते हैं size, shape और direction control करते हैं देखे student अगर कोई tree है हमने उसको शुरू में लगाया और उसको अपनी मर्जी से बढ़ने दिया उसमें जहां चाही वहां पर branch आती गई हना मतलो जहां चाहा वहां उसमें branch आती गई कोई control नहीं था क्योंकि हमने उसमें हर चीज निकलने के लिए allow कर दिया, ये plant बन गया wild form में अब generally student इसमें क्या देखने को मिलेगा, जो center वाला portion है इसमें proper light और wind नहीं पहुंचेगी, यहां पर जो भी fruit आएगी, उसकी quality बहुत inferior हो जाएगी और अंदर वाले भागों में proper light वगेरा, air का ventilation नहीं होगा, प्रकास और हवा का proper visoran नहीं होगा तो यहां के जो fruit लगेंगे उसमें insect pest disease का attack भी अच्छा खासा देखने को मिलेगा, और ये physical form में plant यानि size और shape में भी खूबसूरत plant नहीं होगा यानि ode लगेगा, अच्छा नहीं लगने वाला है, क्योंकि आपने इसको कोई अनुसासन दिया ही नहीं, बोले चलने दो, जैसे घर में बच्चा पेदा हो गया, कभी उसको डाट नहीं पड़िये न, तो वो भी wild और ये tree भी क्या हो गया wild हो गया, ठीक है अब तुम सोचो, तुम्हारा मन ऐसा करे कि अब हम क्या करें ये भाई tree बिगड़त हो गया, अब इसको सुधार ले, अब इसमें आप देखो branches mature हो चुकी है जब आप इसमें ये branch काटोगे तो ये काफी भाग खाली दिखेगा और यहाँ पर इसका जो part भद्दा लगेगा जिसको आप काट दोगे यानि एक सम्य निकलने के बाद अगर आप सोचते हैं कि मैं इसको discipline देदू, अनुसासन देदू तो possible ये भद्दा लगेगा बेकार लगेगा आप इसको commercial form में लाई नहीं सकते हैं वेसे ही जैसे कोई किसी के घर बच्चा बिगड़ गया 20 साल, 15 साल, 20 साल तक तो उसको कुछ बोला नहीं गया 15-20 साल बाद उसके पापा का मन हुआ कि मैं आज इसमें सारा discipline भर दूँगा और आज इसको set कर दूँगा आज मैं इसको discipline दे दूँगा सारा गसारा अब पापा ने डंडा उठाया और बेटे को पीटने लगे पीटने की कोशिस करने लगे फिर पता चला कि पापा खुद ही पीट के आगे क्योंकि ये तो खुद discipline था ही नहीं उसको तो जो father है उनका respect था ही नहीं अगर उसमें discipline होता तो ये सोचने की जूरती नहीं पड़ती तो discipline लाने के लिए क्या करना पड़ता है छोटे से ही है ना डांट, फटकार, कहियों के hard training भी होती है होती होगी आप में से किसी के ना तो उसको क्या है trend करना पड़ेगा वैसे ही tree को भी क्या करना पड़ता है trend करना पड़ता है तो अब गोर करिएगा ये example प्रयाप्त है आप लोगों के लिए कोई भी tree है student वो initial stage में जब growth करता है तो उसकी growth के साथ साथ ही हम allow करते हैं कि इसमें कितनी scaffold branches है वो आने चीए कितनी scaffold यानी primary branches आने चीए है इसके जो stem है उसकी height केसी होनी चीए ठीक है इनका crouch angle है वो कौन से crouch angle वाली branches है वो अपने को रखनी है इसका shape हमें triangle shape देना है pyramid shape देना है या फिर हमें bowl shape देना है या फिर हमें round shape देना है ये umbrella shape देना है ये सुरू से ही आपको सोच के चलना पड़ेगा ये initial stage से ही आपको काम सोच के चलना पड़ेगा और उसके साथ साथी जो wanted branches होगी जो हमारी इच्छा अनुसार साखाए होगी हम उनको रखेंगे जो हमें लग रहा है कि हम जो चाह रहे हैं उसके just opposite है तो हमें उनको remove करना पड़ेगा और उसी को आप क्या बोलते हैं ट्रेनिंग तो first question आप लोगों का ये बनता है कि ट्रेनिंग जो है वो initial stage में की जाती है ट्रेनिंग है वो student generally क्या है initial stage में की जाती है ज्यादातर fruit tree के अंदर जो ट्रेनिंग का time होता है वो 2-5 years होता है यानि initially 2-5 साल होते हैं उसी दोरान हम क्या करते हैं ट्रेनिंग और judicious cutting करते हैं यानि बुद्धी मता से अपने क्या करते हैं cutting अपने आपने physical process है तो हम एक क्या judicious physical practice करते हैं जिसके अंदर उसके size को उसके shape को और उसके जो direction है इन तीनों चीजों को control करते हैं और control करने का object क्या है control करने का student आपका object क्या रहने वाला है क्या उदेश्य रहने वाला है एसा तो है नहीं कि आपको आनदा रहा है कोई ना कोई तो आपका उदेश्य होगा उदेश्य क्या है उदेश्य है object है size, shape और direction को control करने का object है stem और suit ratio बढ़िया maintain हो stem and suit ratio है वो बढ़िया maintain हो तना और साखाओं का अनुपात बढ़िया हो पहला दूसरा इसमें wind का ventilation है हवा का ventilation है वो अच्छा हो ठीक है हवा अच्छे से ventilate हो जाएगी अगर ये dense होता और हवा ventilate नहीं होती तो इसके तूटने के chances रहते ठीक है और अंदर center part के अंदर insect pest disease लगने के chances यानि कीट रोगों के लगने की संभावना ज़्यादा रहती उसके अलावा आपका object है कि plant के हर हिस्से तक क्या है proper light पहुंचे plant के एक मतलो proper हिस्से तक क्या है light पहुंचे उसके अलावा आपका जो main object है वो क्या है ये सब चीजें होगी तब इसके अंदर जो bearing है यानि जो yield है वो बहतरीन हो ये yield है वो बहतरीन हो और उस बहतरीन yield से ये जो tree है वो unbreakable हो हना हमारी जो yield है वो बहतरीन हो और इस yield की वज़े से इस उपज की वज़े से क्या हो ये जो tree है वो unbreakable रहे बस इतना ही training है और कुछ नहीं बातने चाये training में आप कितनी ही बताते जाओ बहुत सारे कारण मैं आपको गिना सकता हूँ यहाँ पे training के लेकिन training जो है वो इतनी ही है समझलो सारी चीजें इसमें आगे हमने training के अंदर क्या किया student देखो initial stage से plant के direction को control करने के लिए जो unwanted branches थी उनको remove करते गे और सिरफ उनी branches को allow किया जो इसका एक बढ़िया धांचा बना सके एक अच्छा direction दे सके सिरफ हमने उनी branches को क्या किया allow किया दूसरा उनी branches को हमने allow किया जो एक बहुत सुन्दर सेप दे सके तीसरा हमने सिरफ उनी branches को allow किया कि जो हमारा commercial size है website size है जो हमारा desirable size है वो हम उससे ले सके और उसके अलावा हमने उन branch को इस manner में allow किया कि wind ventilation अच्छा हो और जो light का ventilation है वो भी क्या हो? अच्छा हो stem और जो branches है उनका ratio बहुत शानदा रहे stem और branches का ratio बहुत शानदा रहे crouch angle बहतरीन रहे उसके अलावा इसकी जो bearing capacity है वो बहतरीन हो और उस bearing की वज़े से ये unbreakable हो यही तो training है student इसी को तो हम क्या बोलेंगे? training बोलेंगे training clear हो गया होगा और भी बहुत सारी मैं training में आपको बातें बताने वाला हो तो उसके अलावा देखो student जैसे हम graphs में जाएंगे तो graphs में आप क्या देखते हो? staking देखते हो graphs में अपने किसी सहारे से क्या करते हैं? उसकी wine को चढ़ाती हैं तो आप यहां पे क्या control कर रहे हो? direction control कर रहे हो ना तो ये भी तो training है direction control कर रहे हो ये भी तो क्या है? एक तरह से training ही होती है और क्या होती है? दूसरा कई बार आप जैसे graphs में, रोज में root pruning करते हैं, जड़ों की pruning करते हैं, वो भी type of training ही होता है वो भी क्या करता है? bearing को control करता है, वो भी क्या करता है bearing को control, हलांकी चलो इसको हम pruning में पढ़ेंगे, हाँ training में बात नहीं करते हैं, otherwise आप क्या है? confused हो जाएंगे, ठीक है? तो training है वो size भी देगा, shape भी देगा और generally क्या है? direction भी देता है ये ही training है, अब हम बात करें student pruning training किसे समदित है? training है size, shape और direction से, pruning है plant के function से, pruning किसे related है? plant के function से है हमने क्या है? एक size shape दे दिया, initial stage पे हमने training की, और training करके हमने क्या है? एक tree को बहतरीन size दिया, एक बहतरीन shape दिया एक बहतरीन जो stem और branches ratio है, वो परदान किया लेकिन उसके बाद क्या होता है student कई बार कई branches में किसी disease का infection हो जाता है अगर ये disease infected branch है तो ये productive नहीं रही और अगर ये रही, तो आसपास की branches में भी infection कर देगी तो pruning क्या हुआ? ये disease वाली जो branch है, उसको remove करेगा यानि unwanted हो गई है, ये काम की नहीं बची है, तो ये क्या है? unwanted branch को remove करेगा, जैसे disease जी जाए, insect infected जो branch है दूसरा माल लो, ये इदर से branch निकल रही है, इदर से branch, दोनों आपस में scratch कर रही है, और दोनों आपस में scratch कर रही है, तो दोनों की growth बैतरीन नहीं होगी, इससे अच्छा एक को हम काट देते हैं, एक को कोई बिगाड़ने की कोशिस कर रही है branch, यानि unwanted branch है, तो उसको remove करना भी क्या कहलाएगा, pruning कहलाएगा हम pruning इसलिए कर रहे हैं ताकि इस plant के अंदर, जो carbohydrate है, उसका distribution बहुत बढ़िया तरीके से maintain रहे, carbohydrate का बढ़िया तरीके से क्या होगा distribution रहेगा, तो flowering अच्छी आएगी, और flowering अच्छी आएगी तो क्या होगा, fruiting, तो हम यह कह सकते हैं, pruning जो है वो एक ट्री का functional जो ट्री का जो function होता है उसको control करती है, कुल मिला के pruning का object का, unwanted branch को हटाना, disease वाली जो branches है उनको हटाना, insect इंसेक्ट से affected जो ब्रांच है उनको हटाना, और उसके अलावा अपने बात करें, कि इस तरह की हम उसके अंदर cutting करें, ताकि bearing अच्छी हो, ताकि bearing अच्छी हो, यानि flowering और fruiting है वो अच्छी हो, जैसे कि हम root को भी काट कर क्या करते हैं flowering ज़्यादा लाने की कोशिस करते हैं बैतरिन flowering ज़्यादा लाने की कोशिस करते हैं तो वो भी अपने आप में क्या होती है pruning होती है, उसके अलावा हम छोटे सब्दों में ये कह सकते हैं कि जो हमने training में मैनत किया side, shape और direction दिया है उसको बनाए रखते हुए हम high yield लेने के लिए bearing ज़्यादा लेने के लिए जो भी cutting करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं pruning बोलते हैं उसको हम क्या बोलेंगे student हैं, pruning बोलेंगे ये तो था मेरा एक देशी तरीका आप लोगों को समझाने का अब इन दोनों के बीच में अगर आप scientific difference देखना चाते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं mainly concerned with give form of shape to the plant मतलोग plant को shape size देने का एक जो cutting है वो क्या है? training है student हम ये कह सकते हैं कि ये framework देने के लिए cutting है training जो होती है, वो किसलिए cutting की जाती है, वो एक framework देने के लिए, यानि size shape देने के लिए वहीं पे दूसरा मैं बात करूँ training में, determining the general character and even details of the plant outlines and its branch and framework जो बात बताई है, उसने यही बोली है कोई अलग से बात नहीं बोली training includes summer training, ये तो training के परकारे आगे पड़ेंगे, training में summer training आता है, उसके अलावा summer pruning भी आता है dormant pruning भी आता है, विन्टर पुरुनिंग, ये सब training के परकार है यहाँ summer pruning लिखा, वास्ता में summer pruning ही है यह, ऐसा नहीं है कि मैंने गल्ती से यहाँ training से pruning, ये भी मैं clear करूँगा, summer pruning को कहते हैं dormant pruning को training क्यों कहते हैं यह भी मैं clear करूंगा यह सब training के परकार अच्छे से ध्यान रखना summer pruning is a type of training or dormant pruning is also type of training यह आगे हम discuss करेंगे ठीक है to goal of tree training is to direct tree growth and maintain maintenance cutting यह सब बात है जो हुई है वो ही है pruning के लिए बात करें तो pruning is the removal of the proportion of tree to crack or maintain tree structure tree structure को maintain रखना जो किस ने दी थी बिलकुल training ने दी थी it has effect on the function of the plant यह plant के function को effect करती है यानि उसके yield को direct effect करती है size shape को effect करता यह yield को effect करती है it is meant to assist more in determining what the tree does in the respect of fruiting मतलो सीधे का सीधा इसका मतलो यह है कि यह इस बात का निधारन करती है कि जो tree है वो fruiting के से देगी tree है वो fruiting के से देगी इस बात को निधारन करेगा pruning most often done during the winter बहुत सारे जो पेड है वेसे खास करके deciduous उनमे जनरली pruning है winter में की जाती है और ऐसा नहीं है कि winter में दूसरे मोसम में भी pruning की जाती है और हमेशा pruning का crack time जो होता है deciduous tree होती है उनमें तो चैनली फरवरी मार्च में करते हैं जितने भी deciduous tree है परणपाती यानि मैं बात करूँ जो temperature region में होते है एपल पीर पीच पलंबहना ये सब इनके अंदर जो pruning का time होता है वो फरवरी मार्च होता है कब होता है फरवरी मार्च बाकी जबी trees के अंदर मैं बात करूँ तो सब में जैसे फ्रूटिंग हुई फ्रूटिंग complete हमने harvest कर लिया देखो जब आप कोई exam देते हैं तो उससे पहले खूब वित्यारी करते हैं एक्जाम देने के बाद बड़े relax होके आके चाहे आप semester exam देने जा रहे हैं पढ़े चाहे आप 2-4 गंटे ही हो पहले दिन 2-4 गंटे ही पढ़े हो वन नाइट फाइट ही किये आपने वन नाइट बोलना भी गलत है टू-टू-फॉर आवर्स फाइट किये आपने न फिर भ हमेशा हमें क्या करना था जस्ट आप्टर फ्रूटिंग के प्रूनिंग करनी होती है फ्लन के जस्ट बाद हम क्या करते हैं प्रूनिंग करते हैं और जो generally deciduous यानि टेंपरेट रीजन वाले हैं एपल, पियर, पीच, पलम, आलमंड, वोलनट, पेकर नट एट सक्ता एट सक् अब हम प्रूनिंग को छोड़ते हैं सिर्फ ट्रेनिंग को पकड़ते हैं अब हम प्रूनिंग को छोड़ेंगे एक बार ट्रेनिंग को पकड़ते हैं आज के टाइम में जो एक लटेस्ट पेटन बना हुआ है उसमें किस तरह के क्योशन बाकी तो बहुत सारे क्योशन तो पढ़ोगे तब क्लीर होगा लेकिन एक्जामीनर भी तो यह चाहता है ना कि मेरा भी तो दबदबा रहे तो वो कुछ special टाइप के क्योशन पूछ लेता है लांकि ऐसा special कुछ नहीं है लेकिन फिर भी देखो लिन कौन केनोपी ट्रेनिंग न्यूजिलेंड से आया हुआ है कह विफिन सिस्टम नियोर्क का है और इंडिया में नियोर्क से ही इंट्रोडियूस हुआ है Spindlebush जर्मनी का इसे है और इंडिया में जर्मनी से इंट्रोडियूस हुआ है कोडन सिस्टम है वो फ्रांस का है और इंडिया में फ्रांस से ही इंट्रोड्यूस हुआ है अगर मैं बात करूं टेटूरा ट्रेलिस सिस्टम है वो किसने डवलप यह बहुत इपोर्टेंट है क्योंकि ग्रेप्स के अंदर जो सबसे ज़्यादा इल्ड देता है वो कौन सा द किया था यह डवलप किया था कालमर और वेंडान यूडी ने है इन्होंने डवलप किया था कालमर और वेंडान यूडी है इन्होंने डवलप किया था इपोर्टेंट है मोस्ट इपोर्टेंट है टेटूरा ट्रेलिस दोनों ही बात है एक इसका एंगल पूछेंगे वो भी हम बात करेंगे तो इसका तो मैं ट्रिक बता दूँगा कोई दिखकत नहीं आने वाले और एक नंबरो उप्लान्ट भी पुछा जाते है टेट्रा ट्रेलिक्स में कितनी नंबरो उप्लान्ट वो आगे जब हम ट्रेनिंग New York के अंदर डवलप किया था, कहां पे डवलप किया इसको New York में डवलप किया था, ठीक है, अब चलते हैं student हम principle of training की बात करें, यह principle यह समझ लो, मोटी मोटी अपनी आँख खोल देगा, यानि training है उसको एक line में अपने को define कर देगा, देखिए principle क्या है, all method of training must stand or fall by their ability to achieve a tree capable of bearing high yielding fruit without endew breakage, इसने दो बात बोली है, उनी दो बात को दियान रखना है, हम tree के अंदर किसी भी training method में, एसी training करेंगे कि उसकी bearing capacity highest हो, और bearing capacity के साथ साथ यह paid जो है endew breakage, इसमें किसी तरह का कोई breakage नहीं होना चाहिए, that is principle of training, और यही principle है किसका training का, clear है student, अब चलें अपने आगे, अब चलें, तो सबसे पहले तो तीन common method, जो आप बहुत पहले से, ये इतने में ही training खतम नहीं होती है, और इन तीनों से ज़्यादा क्योशन नहीं पूछे जाएंगे आपसे, ये जब आप 11 बारी में थे ना, तब से पढ़ने लगे थे, अना, अब इन से क्योशन कम चांसे कम है, फिर भी हम बात करें, तो बैतरीन बैतरीन चीजें तो लेके चलें, ट्रेनिंग इन और चार्टरी, जो और चार्टरी है, उनके अंदर ट्रेनिंग के तीन तो सबसे पहले common, और फिर उसके बाद लाइन लगा देंगे method की हैं ना, टेंसन मत लीजिए, center leader system, open leader system, और modified center leader system, ये तीन बहुत common method है, जिनको समझलो, आप हमेशा से ही पढ़ते आए हैं, और बहुत ही common है, हाँ, क्योशन पुछा जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, center leader system में क्या होता है, गोर करिएगा, ये जो ट्रंक है, इसको जाने दीजिए उपर तक, और इसको center को यानि इस ट्रंक को, इस leader को leadership करने दे, इसके साथ कोई छेड़ चाड़ नहीं करें, stem के साथ कोई छेड़ चाड़ नहीं, बिल्कुल नहीं किया हमने जी, उसके बाद आप क्या करेंगे, जो पहली scaffold branch है, पहली scaffold branch है, वो कितनी height पे allow करेंगे, 40 to 50 cm पे allow कर देंगे, और उसक दोस्तों क्या करेंगे, आप अगली जो scaffold branches है, वो ये मान के चलिए 15 to 20 cm पे allow कर देंगे, और इस तरह से जितनी भी आपको 4-6 scaffold branches छोड़नी है, वो छोड़ देंगे, और इस तरह से आप क्या कर देंगे, ट्री को trend कर देंगे, ये ही central leader है, क्यों बोला central leader, क्योंकि center है, वो ह ही हमने leadership करने दी है, इसलिए आप क्या बोलते हैं, इसको center leader system बोलते हो, अब देखिए इसकी problem क्या है, अब देखनी है कि इसकी problem क्या है, सेप तो इसमें लगबग ये मान के चलिए कि triangle सेप बनेगा, और ये एक robust size ले ले लेता है, यानि एक बड़ा size ले ले लेता है, high wind velocity है, जैसे desert या airy dairy है, वहाँ भी इसे काम में नहीं लेना चाहिए, उसके अलाए इसमें और भी problem, size बड़ा है, इस वज़े से काम में नहीं लेना चाहिए, इसमें और भी problem है, साइडों में अब अगर माल लो कि broad leaf है, तो ये beach वाले हिस्से में proper light नहीं आएगी, और proper light नहीं आएगी, तो fruit की quality है, वो weak रह जाएगी, कमजोर रह जाएगी, inferior quality के रहेंगे, तो अब ये ठीक नहीं है, method ये बहुत ही, मतलो rare यूज किये जाने वाला method है, ओनला के अंदर इसको commercially यूज किया जाता था, और बहुत लंबे समय तक, आजकल ओनला में भी लोग modify leader system य central leader system है, वो चलता है, बाकी किसी fruit tree के अंदर आपको central leader system commercially नहीं देखने को मिलेगा, website तर पर आपको नहीं देखने को मिलता है, next हम बात करें open center system, अब open center system का ये तिनों के एक साथ ही diagram था, चलो कोई बात नहीं, अपने हाँ पे discuss कर लेते हैं, ये ठीक रहेगा area, जो central leadership कर रह था, उसकी problem थी, ventilation अच्छा नहीं है, विगर साइज हो रहा है, तो उस problem को show down करने के लिए, अब आप center को leadership नहीं करने दे, trunk को leadership नहीं करने दे, ये मानिये कि 45 to 50 cm height पे आप stem को cut कर दीजिए, 45 से 50 cm height पर आप stem को cut कर दीजिए, और इससे क्या करिए, generally आप वो जितनी scaffold branches है, 4 to 6, जितनी भी आपको allow करनी है, उनसे allow कर दीजिए, और ये इस तरह का क्या है, shape लेगा, इसको बोलेंगे bowel shape, क्या बोलेंगे bowel shape, अब बताओ इसमें ventilation की कोई problem दिख रही है, कहीं है नहीं, light बहुत अच्छी आ रही है, light बहुत अच्छी आ रही है बट इसकी problem क्या है student, इसकी problem major ये है, कि इसका stem का size छोटा रह जाएगा, जो stem और suit ratio वो अच्छा नहीं है, high wind velocity में ये तूट जाएगा, मजबूत नहीं है, इसलिए open center system जो है, वो बहुत rare काम में लिए जाता है, इसलिए open center system है, वो काम में बहुत कम काम में लिए, central leader को आ केंदरिये अगर प्रो है परनाली, क्या बोलते हैं, केंदरिये अगर प्रो है परनाली का, क्या बोलेंगे student आप इसको केंदरिये अगर प्रो है परनाली बोलेंगे, और open center है, इसको बोलते हैं, खुला प्रो है परनाली, क्या बोलते हैं, इसको खुला प्रो है परनाली, य लिए इसको commercially adapt नहीं किया जाता है इसको websites तर पर काम में नहीं लिया जाता है उमीद है दोनों समझ में आगे होंगे तो open center system से तो कुछ ज़्यादा आपको याद रखने की जूरत नहीं है यह open center system है student यह generally क्या है open center system है वो आपको देखने को मिलता है ठीक है चलिए next अपने ब modification है या उनका intermediate method है यानि beach का method है इसके अंदर हम student क्या करेंगे जो पहले की दोनों के अंदर problem थी वो दोनों ही चोलो जाएगे हम stem को बढ़ने देते हैं बढ़ने देते हैं लेकिन leadership नहीं करने देंगे 120 से 150 120 to 150 cm तक बढ़ने देंगे उसके बाद कट कर देंगे और उसके ब लाओ कर दिया और इन दो scaffold branches के बीच में वो ही कितना difference रखोगे 15 to 20 cm या 13 cm तक भी रख सकते हो तो अब आप देखो stem है उसकी length भी लंबी होगी यानि stem भी मजबूत है light का ventilation भी अच्छा हो गया यानि परकास का जो ventilation है वो भी इसमें श्यांदार हो गया और उसके अलावा generally बहुत जादा robust size भी नहीं लिया बहुत जादा robust बहुत बढ़ा size भी इसने gain नहीं किया है इसने बहुत बढ़ा size भी gain नहीं किया है तो इसको हम बोलते है modify leader system तना भी मजबूत light भी अच्छी आ रही है wind भी अच्छी आ रही है मजबूत भी है टूटेगा भी नहीं perfect है बह सब के अंदर modify leader system ही अगर किसी tree में आप से पूछ ले जी इसमें training का कौन सा method काम में लेते हैं low cart और pecker nut को छोड़ कर online में पहले तो commercially center leader system ही लेते थे आप center leader system का answer है कोई state level का exam है तो उसमें दे सकते हैं कोई general competition exam है उसमें दे सकते हैं कल को आप ARSnet का exam दोगे वहाँ पे तो आपको latest बताना पड़ेगा modify leader system तो low cart को छोड़ दो pecker nut को छोड़ दो online को छोड़ दो बाकी सबी fruit जो एक तो bell के रुप में wine के रुप में नहीं है और दूसरा जाड़ी के रुप में modify leader system है वो अपनाया जाता है clear है student कोई दिक्कत इसमें किसी तरह की तो लोकाट और pecker nut और online में center leader system पड़ा बाकी जितने भी fruit tree मैं सबद बोल रहाँ tree tree के अंदर modify leader system यूज करेंगे कौन सा यूज करेंगे modify leader system है वो यूज करेंगे ठीक है next student एक है यहाँ पर multi-stem multi-stem training multi-stem क्या होता है जो सरब के रूप में होते हैं जैसे मैं बात करूँ student generally, pomgranate, anar है, kronoda है इनके अंदर अपने क्या करते हैं जमीन के पास से कई सारे stem हैं उनको allow कर देते हैं हना कई सारे जो stem हैं उनको allow कर देते हैं तो उनको बोलते हैं multi-stem training pomgranate के अंदर, anar के अंदर multi-stem training यूज किया जाता है kronoda में भी multi-stem training method है वो use किया जाता है, अच्छे से note कर लीजिएगा pomgranate के अंदर और kronoda के अंदर multi-stem training method चलता है कौन्चा? multi-stem training method जिसमें एक ही एक चीज पे ट्रंक पे ध्यान नहीं दे रहे हो कही सारे आप stem है, उनको allow कर रहे हो तो उसको हम क्या बोल देंगे, multi-stem training example क्या है? pomgranate है और करोंदा है, चलो समझ में आया होगा next अब हम बात करते हैं student grabs training की grabs training बहुत important है किसकी बात करने वाले हैं? generally हम grabs training की बात करने वाले हैं और grabs training से generally क्या है? आप लोगों से question भी पूछ लिया जाता है और grabs training में सबसे पहले चलते हैं अपने head system head system में क्या होता है student head system में होता है कि जो grabs है, उसको initially stage में, initially बोले तो 4 to 5 years की बात हो रही है 4 से 5 साल की, तब तक आपको उसको stacking देनी पड़ेगी सहारा देना पड़ेगा और उसके बाद आप उसको क्या करेंगे? सहारा देके यानि उसको बढ़ने दीजिए क्या करने दीजिए? उसको अराम से बढ़ने दीजिए एक में श्टूडिन जन्नली, उसको बढ़ने दीजिए यही 75 to 90 cm या कभी कबारी से भी थोड़ा ज़्यादा जा सकते हैं 75 to 90 cm तक उसको बढ़ने के बाद हम उसको उपर से कट कर देंगे उपर से कट कर देंगे, अब 4-5 साल में क्या होगा? यह मजबूत हो जाएगा फिर इसको किसी सारे की जूरत नहीं है फिर किसी भी स्टेकिंग की जूरत नहीं है और यहाँ head से हम क्या करेंगे? generally 4 to 5 branch allow कर देंगे कितनी branch है वो allow कर देते हैं, generally student 4 to 5 branches है वो allow कर देते हैं तो यह head system है अजकली कमर्शिल इसको यूज नहीं किया जाता लेकिन मैं बात करूँ कि ग्रेप्स ट्रेनिंग का oldest method आई है ग्रेप्स ट्रेनिंग का generally इसको oldest method कहा जाता है अंगूरों का जो संधाई training को बोलने हैं अंगूरों की संधाई का सबसे पुरानी विदिया ना ग्रेप्स की ट्रेनिंग का सबसे oldest method है ठीक है head system जो है next जो ग्रेप्स ट्रेनिंग के अंदर आता है बावर system बावर system में दो तीन चीजें पहले जो क्योशन important बनते है head system oldest method है और कितनी height से 75 to 90 cm height से काटा जाता है 4 to 5 जो branches है उनको allow किया जाता है ठीक है और अब हम बात करें next method है बावर system हाँ head system से एक क्योशन और बनेगा आपका कि which method is oldest method for graph training अंगूर की संधाई का सबसे पुराना तो कौन सा याद रखोगे आप head system है उसको याद रखेंगे next student बावर system बावर को हिंदी में बोल देते हैं पंडाल अब पंडाल लिखते के से हैं वो थोड़ा सा मुश्किल काम है ना नाम तो डून लिया हमने पंडाल method जितने भी traditional method है student जितने भी पुराने पारंप्रिक method है पारंप्रिक की बात कर रहा हूँ मैं जैसे टेटुरा ट्रेलिस पारंप्रिक नहीं है ये advance method है जैसे मैं बात करूँ head method है या उसके अलावा हम बात करें बावर method है उसके अलावा आप निफिन सिस्टम भी पढ़ेंगे और निफिन के बाद हम बात करेंगे तो telephone method भी पढ़ेंगे तो इन सब जो ट्रेडिसन method है पारंप्रिक वेदिया है उनके अंदर सबसे ज़्यादा जो production potential है वो किसकी है बावर सिस्टम की है सबसे ज़्यादा जो productivity आती है वो किससे आती है बावर सिस्टम से आती है ठीक है और पहले के समय में सबसे जो popular method था वो भी बावर था सबसे पहले जो पॉपुलर मेथड था वो भी बावर था आज भी साउथ इंडिया में सबसे ज़्यादा ट्रेडिशनल मेथड में बावर सिस्टम ही यूज होता है और ये सबसे ज़्यादा सूटेबल होता है जो बड़ी विगर्स जैसे अनाबे साही बैंगलोरा बल्यू औ बहुत ही बढ़िया है वहीं पे मैं बात करूँ जो सेमी विगर्स विराइटियां है जैसे थॉमसन सीडलेस है तासी गनेस है उनके लिए ये बढ़िया नहीं है ठीक है क्योंकि इन में जो एक्स्ट्रा फोलियेज होगा उसकी वज़े से इल्ड पे काफी फरक पड़ जात अना बेसाई बैंगलोरा बल्यू गुला भी उनके लिए बहतरीन है और जन्नली और मतलोब पुराण्य समय में सबसे पर्चलित मैथर्ड पूरी दुनिया में यही था और साउथ इंडिया में आज भी सबसे पॉपुलर बावर सिस्टम है और सबसे ज़्यादा प्रोड़ अब बेसाईर पर अपने जो भी बेल चड़ा रहे है जैसे प्लां्ट टू प्लांट ओ लाइन टू लाइन डिस्टेंस इंडिया में 3x3 मिटर की जाती है इसके अंडर में जन्नली यह जो हम त्यार करती है एक बावर एक पंडाल वो 9x9 मिटर के डिस्टेंस पर करते हैं कि इसको हम क्या बोलते हैं? बावर मेथट बोलते हैं इस लाइन को यहां किस दिया अब जन्नली देखो student इन दोनों के बीच में चार लाइन आ रही है अभी अमनी की चिति और इन दो पॉल के बीच में भी चार पोद्यार इन सब को उपर अपने चड़ा देते हैं यह कोई जाधा इपोर्टेंट नहीं है यह किस तरह से किया जात कितनी 2.1 से 2.4 मिटर है वो रखी जाती है 2.1 से 2.4 मिटर है वो रखी जाती है क्लियर है आगे बढ़ें आगे है निफिन सिस्टम निफिन सिस्टम को ग्रैप्स के अंदर कार्डन सिस्टम भी बोल दिया जाता है सिर्फ grabs के अंदर cardan, वास्तम में cardan system नहीं होता है, cardan या फिर trellis भी बोल दिया जाता है, लेकिन होता इसका नाम क्या है? निफिन होता है, grabs के अंदर particular बोलोगे आप, क्या बोल सकते हो, cardan भी बोल सकते हो, और trellis भी बोल सकते हो, और किसी के लिए नहीं बोलोगे, सिर्फ grabs में, वास्तम में नाम क्या है, निफिन system है, और generally ये कहां पर popular है student, North India में popular है, ये generally कहां पर popular देखने को मिलता है, आपको North India के अंदर popular देखने को मिलता है, देखी student, आप diagram देखते ही समझ गये होंगे, देखो इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है, कि हमने एक पोल यहां, एक पोल गाड़ा यहां, पहली वाइर इस पे खीची हमने 1.05 मिटर की हाइट पे और दूसरी जो वाइर है वो खीची student हमने यहां पे 1.65 मिटर की हाइट पे, ठीक है, अब जैसे माल लो कि यहां पे हमने इस पोदा लगाया, यहां पोदा लगाया, मतलो प्लांट अब जैसे माल लो कि हमने इसको उपर चड़ाया तो एक केन इधर घुमा दिया एक केन फिर उपर चड़ाया एक केन इधर और एक केन इधर बताओ कितने केन निकले हैं चार तो हम इसको 4 केन ट्रेनिंग मेथड भी बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको एक इदर एक इदर एक इदर ये इस तरह से जो ट्रेनिंग की जाते है उसको बोलते है निफिन सिस्टम और निफिन सिस्टम फोर के इन सिस्टम कहलाता है कहां पर popular है ये नोर्थ इंडिया में अगर मैं particular variety में बात करूँ तो perlet variety में काफी popular है कौन सी variety में student perlet variety के अंदर काफी popular है next हम बात करें spalier system spalier सबद है जो student वो है फ्रेंच भासा का spalier system है वो कौन सी भासा का है फ्रेंच भासा का है और निफिन सिस्टम की तरह ही है किस की तरह है निफिन सिस्टम की तरह है but generally student इसमें क्या होता है एक branch दो तीन कम से कम तीन वायर तो किची जाएगी और तीन से लेकर कितनी वायर तक हो सकती है यहाँ पे तीन से लेकर आठ वायर तक आपको देखने को मिल सकती है 3-2-8 वायर देखो student graphs में तो अपनाते ही अपनाते है इसको apple और peer में भी अपनाया जाता है किसमें अपनाया जाता है apple और peer के अंदर भी generally इसे अपनाया जाता है adapt किया जाता है कितनी देखो हमने पीछे हमने कहा निफिन के जैसा ही है पीछे निफिन में मैंने कितने बताया कि दो जगे आपकी चोगे वायर तो दो वायर की चोगे तो क्या बोला था हमने थ्री वायर खिछते हैं तो पहली वायर है उसकी जो हाइट रखेंगे 62-70 cm from ground level ground level से बात होगी 60-70 cm की उन्चाहिए रखेंगे दूसरे की जो हाइट रखेंगे student वो 120-130 cm की हाइट रखेंगे तीसरे की हाइट है वो लगबग 200 cm की रखेंगे अगर 3 वायर खिछते हैं तो आप 4 खिचेंगे तो यह 270 cm के आसपास 5 भी खिचेंगे तो जनरली student यह मान के चलिए 260 cm के आसपास और अगली वायर खिचेंगे वो 320 और अगली खिचेंगे तो कितने 380 cm यानि 60-70 cm के बीच का difference देते हुए आप चलेंगे 60-70 cm का difference देते हुए वो आप आगे बढ़ते जाएंगे तो इस तरह से जो ट्रेनिंग की जाती है उसको हम क्या बोलते हैं इस्पेलियर सिस्टम बोलते हैं कौन सी language का word है student यह French language का है कौन सी language का word माना जाता है इसको French language का word माना जाता है बहुत important है बैस फरक देख लो आप इतना सा ही है इसके लाए और कुछ से इसमें फरक नहीं है ठीक है और जो इस्पेलियर वर्ड है यह French भासा का है और इसका मतलो होता है fence fence तो आप समझते हो ना निफिन से मिलता जुलता सिस्टम कौन सा है तो एस्पेलियर सिस्टम है next हम बात करें student telephone system वैसे तो आप देखते ही समझरे होंगे telephone system क्या है देखिए हमने ये पोल गाडा इधर पोल गाडा और हमने इसमें क्या किया just इसके horizontally हमने एक T लगा दी है हमने कितने केंज को अलाओ किया है एक पोदे से तीन इधर और तीन इधर कितना है छे केंज हम इसको six-can method भी बोलते हैं इसको हम क्या बोलते हैं six-can method भी बोलते हैं telephone method को आप generally क्या बोलते हैं six-can method भी बोलते हैं ध्यान रखिएगा medium सी जो vigors होती है moderate जो vigors variety होती है उनके अंदर अपनाया जाता है जिसे thompson seedless है और उसके अलावा जो perlet है उनके अंदर generally इसको अपनाया जाता है ठीक है और generally अगर हम बात करें भाराष्ट्रा की तो महाराष्ट्रा के अंदर जितने भी wine yard है wine yard बोले तो अंगूरों के बाग कुछ और मा समझ लेना तो wine yard यानि अंगूरों के बाग है तो महाराष्ट्रा के 25-30% जो wine yard है उनके अंदर आपको generally telephone method ही देखने को मिलता है बड़ इसमें क्या होता है summer के अंदर जो berry होती है यानि जो अंगूर के फल होते हैं वो सीधा क्या होते हैं sun के संपरक में आते है जिस वज़े से कई बारिश में sun burning देखने को मिलती है और इसको हम बोलते हैं telephone या फिर six scan method बोलते हैं six scan training method कहा जाता है next student tetura trellis tetura trellis के बारे में कहानी पीछे मैंने बता दी थी इंडिया में कहां से introduce हुआ है Australia से introduce हुआ है इसके अलावा student हम इसको why method भी बोलते हैं क्या method इसको student हम why method भी बोलते हैं और इसके अलावा इसको वी method भी बोला जाता है दोनों ही बोला जाता है क्योंकि teturats बहुत परकार के होते हैं आगे मैं आपको दिखाऊंगा दुनिया भर के teturats आपको है वो देखने को मिलते हैं generally हम क्या है ये इस तरह का safe बनाएंगे ये इस V-save training या Y-save training भी कहा जाता है ठीक है अब हम क्या करेंगे जन्नली देखिए student ये हमने इस तरह से एक मिनट हमने ये safe बनाया उसके आगे फिर ये safe बनाया अब हमने यहां से क्या कर दिया wire किच दी sporting wire आप कितनी किचरे हो दो किचरे हो तीन किचरे हो ये अलग-अलग method के इसाब से है आगे हम इनकी बात करने वाले है तो हमने इन में क्या कर दी sporting wire है वो किच दी अब हम क्या करेंगे यहां से plant लाओ करेंगे और उससे कितने केन छोडेंगे अपने दो केन और उन केन को फिर आगे अपने इस तरह से फिला देते हैं तो ये टेट्रोट्रलिस method है और इसके अंदर का जो एंगल रखा जाता है यहां जो बीच का एंगल रखा जाता है इससे Y-shape का या V-shape का वो कितना रखा जाता है 60 degree का एंगल रखते हैं कितना एंगल रखते हैं स्टूडेंट 60 degree का एंगल रखते हैं जनरली क्या है इसमें यह जो आप structure लगाते हैं इसका खर्चा बहुत होता है यह costly method है यह costly method है लेकिन इसमें planting बहुत high density हो जाती है जनरली अगर हम planting देखेंगे तो कितनी planting हो जाती है एक हेक्टर के अंदर 2.222 से लेकर 444 ग्रैप्स के plant आ जाते हैं लेकिन इससे जो ग्रैप्स परड्यूष होगा इतनी crowd के साथ वो भी बढ़िया होगा क्योंकि light है वो proper पहुंचेगी हर जगे है बेरी को light है वो बहतरीन मिलेगी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आने तो जो fruit होगा उसकी quality भी बहतरीन होगी और productivity भी सबसे ज़्यादा और number of plant है ग्रेप्स के अंदर वो भी क्या है जनरली बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं number of plant पूछ लिए जाते हैं कहां से आया किसने discovery की और ये जो y angle होता है ये कितना होता है 60 degree का angle होता है ये question generally आप लोगों से पूछे जाते हैं और जादा detail में जब ग्रेप्स पढ़ेंगे तब बात करेंगे एक एक training को हमने बहुत depth ली पढ़ लिया तो फिर दिक्कत हो जाएगी फिर अभी हम समझ नहीं पाएंगे next student हम बात करें अगला है कीवी fruit के अंदर T-bar सिस्टम यूज़ करते हैं कीवी fruit के अंदर T-bar का मतलग क्या होता है हमने T बनाया और उसके बाद यहाँ पे हमने क्या कर दिया वायर की सदी और उसके उपर हमने इसको trend कर दिया तो हम इसको बोलते हैं T-bar और जो कीवी fruit होता है उसमें पूछ ले कि कौन सा training method अपनाते हैं तो आप क्या बोलेंगे T-bar सिस्टम है वो adapt किया जाता है ठीक है इसके बारे में ज़्यादा detail नहीं करनी है क्योंकि क्यों संत competitive में तो यह पूछा जाता है और theoretically हम बात करें तो जब कीवी fruit पड़ेंगे उसके अंदर हमें बात करनी ही करनी होती है strawberry method row system बहुत important है आप से पूछ ले कि strawberry के अंदर कौन सा training method है वो बहुत ज़्यादा popular है method row system देखिये student हमने यहाँ पे एक strawberry लगाई एक यहाँ पे लगाई एक यहाँ पे लगाई एक यहाँ पे लगाई अब हम क्या करते हैं इनके जो runners हैं उनको allow करते हैं runners इदर भी निकलते जाएंगे इदर भी निकलते जाएंगे इदर भी निकलते जाएंगे तो यह क्या है एक दूसरे के अंदर रिस क्रोस हो जाएंगे और यही ethical सारे जो नए plants है वो grow हो जाएंगे, कितने सारे जो नए plant है, वो grow हो जाएंगे, यहाँ पे ठीक है तो यहाँ क्या है, एक बहुती dense क्या बन जाएगी, यहाँ पे एक पट्टी बन जाएगी, और यहाँ पे, जैसे इस plant के runners इदर आएंगे, इस plant के इदर आएंगे तो इनके बीच में एक क्या है शांदार मेट टाइप की structure बन जाएगी जिससे fruiting भी ज़ादा होगी जो यहाँ पे मैं बात करूँ Mother plant से जो भी progeny plants आएं उनसे भी fruiting होगी Mother plant से भी क्या है fruiting होगी तो यह proper mate है वो 2 year के अंदर develop हो जाएगी क्योंकि आपको पता है strawberry से runners निकलते हैं और वो intercross हो जाएगे और एक श्यांदार mate है वो आपको इस तरह से develop देखने को मिलेगी और इसकी fruit की yield भी बहतरिन होगी तो इसको हम बोलते हैं Mat row system बोलते हैं क्या बोलते हैं? Mated row system बोलते हैं यह special training practice in dust industry यानि जो temperate region के हैं अब देखे पहले तो हम नाम की बात करते हैं कि कौन-कौन से हैं cordon form जो cordon system है वो apple, pear, peach इन में तो बहुत common हो चुका है इनके अंदर cordon, cordon में भी vertical cordon, horizontal cordon और obliquue cordon इन सब का discuss करेंगे हम उसके लाब pillar system है वो भी use किया जाता है उसके लाब dwarf pyramid system है वो भी use किया जाता है यह जो मैं बता रहा हूँ ना special यह सिरफ desidious tree में यानि apple, pear, peach, plum इन में ही काम में लिया जाता है उसके लाब bus system भी होता है यहां पे bus system की भी बात हो रही है spindle bus system है यह सारे के सारे गोर करिएगा apple, pear में तो सारे के सारे adapt किये जाते है cordon form उसके लाब पिलर system, dwarf pyramid system, bus system, उसके लाब spindle bus system उसके लाब bus system में भी कही सारे और परकार है vertical axis system, middle orchard system, palmetti system, tetra trellis, tetra trellis grabs में यह यूज होता है apple pier में भी यूज होता है ध्यान रखियेगा ठीक है और देखो white trellis, कोई बोले कि यह सिर्फ y shape होता है तो देख लो अभी यह white trellis है उसके लाब solen white trellis है, फिर यह wheat trellis system भी होता है ठीक है, उसके लाब perpendicular we और केरनी system भी होता है उसके लाब मुरम beach irrigation area, MIA trellis system भी होता है जिसमें A shape धारन करता है उसके लाब mikado system भी होता है उसके लाब lincoln canopy भी होता है उसके लाब tapered tree wall hedgerow भी होता है modified Egyptian system भी होता है chemical training method भी होते हैं इतने सारे training method अभी हमें ओर discuss करने हैं और ये मान के चलिए JRF, IRS और NET की त्यारी करने हैं student उनके लिए बहुत important है और उसके लाब हम बात करेंगे जो कुछ ornamental purpose से training की जाती है टॉपेरी और bonsai bonsai का जब discuss करेंगे तो pensai भी आ जाएगा और उसके बाद आपका pruning start होने वाला है तो training प्रूनी एक आसान topic तो नहीं है लेकिन अच्छे से समझ लोगे तो आसान हो जाएगा जितना करवाया है उमीद है, hope है कि वो आपको समझ में आया होगा और हमें इस topic को complete करने में कितना time लगेगा कितने lecture लगेंगे, three lecture लगेंगे ठीक है, तो student next lecture का wait करिए बहुत जल्द ही आप लोगों को provide करवाएंगे और अब तक जो आपको करवाय है वो lecture कैसा लगा तो अपना feedback जरूर दीजिए और जो मैंने बताया था कि नए batches है वो start होने जा रहे हैं और इसके अलावा हमारे यहाँ JRF 40 culture के भी बैचे चलते हैं आप उनको join करना चाते हैं तो कर सकते हैं यह आप लोगों के लिए अपने आप में एक demo lecture भी हो सकता है अब देखिए student हमने सबसे पहले quotes की बात किती plants and humans are wild without disciplines इतना training पड़ा है कही ना कहीं तो समझ में आयोगा without training and pruning एक पेड़ है वो जंगली रूप ले लेगा इंसान पे कोई control नहीं हुआ तो किसी को भी मार देगा किसी को साथ भी क्या है मतलो दुराचार करेगा यानि गलत वहवार करेगा तो discipline, plant का discipline है उसका training pruning और इंसानों का discipline है उसकी family, उसका society, उसका religious, उसका जो भी मतलो वहां का institution है या फिर आप जिसको सविधान बोल देते हैं तो ये उसका क्या होता है एक discipline create करवाता है उससे ठीक है और plants से हम हमारे खेतों में जो plants है उनमें हम discipline, training और pruning के जरिये करते हैं तो ठीक है student, next lecture जल्द ही आपको provide करवा दिया जाएगा सभी को धन्यवाद